प्यारे बच्चों, आज हम थोस कच्चडा का उसने इंतिजान को इस जेले इकाई का मुटाला करने वाले हैं। आईए सबसे पहले हम देखते हैं थोस कच्चडा किसे कहा जाता है। इनसानी सरगर्मियों और अफाल के नतीजे में तयार होने वाले बेकार मांदों को थोस कच्चडा कहा जाता है। यह बेकार मांदे हमारी तरक्के के लिए अंजाम दे जाने वाले सरगर्मियों की बजह से तयार होते हैं। इन बेकार मार्दों की मिदार का अगर हम अंदाजा लगाएं तो रोजाना मुंबई शहर में ही पाच हजार तन ठोज कच्रा पैदा तिया जाता है इस कच्रे का उसने इंतिजाम आज के वक्त की एहन जरूरत बन चुपी है अगर इस कच्रे का उन्तिजाम नहीं किया गया तो आने वाले वक्त में हम बहुत सारे पुद्रती वसाई को खो सकते हैं ठोज कच्रे की वज़ा से हमारी जमीन, मिटी, हवा और पानी आलूदा हो रही है इन आलूद्कियों को रोपना हमारे विए बहुत जरूरी हो चुका है अगर गोज कच्रे के उसने इंतिजाम के लिए तो इस गोज कच्रे का उसने इंतिजाम करना बहुत जरूरी हो गया है